अफेयर का शेड्यूल है, आप इसको चेक कर सकते हैं। संडे के दिन कुछ MCQ discuss किए जाएंगे। कोशिश की जाएगी कि 10 से 15 MCQ discuss किए जाएं जो कि ये वीकली करंट अफेयर से बेस्ड होंगे। ये यूपी PCS और बिहार PCS का शेड्यूल है जो कि 3 से 5 बजे के बीच में क्लासेस चलती हैं और UPSC की डेली क्लासेस चलती हैं 6 से 8। ये लाइव क्लासेस हैं और अधिक जानकारी के लिए आप इस व्हाट्सएप नंबर पे संपर्क कर सकते हैं। आइए हम अपने आज के टॉपिक में चलते हैं। आज हम विज्ञान और प्रौद्योगिकी का करंट अफेयर डिस्कस कर रहे हैं। आज का Agenda क्या है, इसमें टॉपिक कौन कौन से डिस्कस करेंगे। पहला टॉपिक है एक Largest bacteria खोजा गया है। सेकंड टॉपिक है हर्मिट क्या है, इसके बारे में जानेंगे। एक जीन खोजा गया है जो कि पौधों में नाइट्रेट एब्जॉर्प्शन को रेगुलेट करता है, इसके बारे में जानेंगे। DRDO ने एक वेपन सिस्टम डेवलप किया है, इसके बारे में जानेंगे। और cloud computing क्या है, इसको देखेंगे। आइए देखते हैं पहला टॉपिक। अब तक का सबसे बड़ा जीवाणु खोजा गया है, उसका नाम क्या है? थियोमार्गरिटा मैग्निफिका। इसका नाम आपको याद रखना है, थियोमार्गरिटा मैग्निफिका। यह अब तक का खोजा गया सबसे बड़ा बैक्टीरिया है। इसका साइज लगभग 1 सेंटीमीटर के आसपास है। थियोमार्गरिटा मैग्निफिका, इसका नाम आपको याद रख लेना है, थियोमार्गरिटा मैग्निफिका। ये 1 सेंटीमीटर का है। ये कहाँ खोजा गया है? कैरेबियन द्वीप के मैंग्रोव वनों में 2009 में इसको खोजा गया था, लेकिन इसके बारे में थीसिस अभी निकल के आई है। इसके बारे में थियोमार्गरिटा मैग्निफिका। ये इतना बड़ा क्यों है? क्योंकि इसकी ऊर्जा का स्रोत सल्फर युक्त वातावरण है। यानी कि सल्फर युक्त वातावरण कहाँ होता है? जहाँ पे दलदली ज़मीन हो, सल्फर का उत्पादन ज़्यादा हो, वहाँ पे ये बैक्टीरिया ज़्यादा बढ़ता है। यह किसी भी ज्ञात जीवाणु से मिनिमम 50 गुना बड़ा है। कुछ न्यूज़पेपर में तो ये लिखा था कि अगर इंसान को हम मान लेते हैं कि ये बैक्टीरिया है, तो इस इंसान को मान लेते हैं कोई नॉर्मल बैक्टीरिया है, तो ये जो थियोमार्गरिटा मैग्निफिका है यह इसके आगे हिमालय जितना बड़ा है, इंसान के आगे हिमालय जितना बड़ा। ये कुछ न्यूज़पेपर में कवर किया गया था, लेकिन अभी की आप इतना समझ लीजिए कि ये कम से कम 50 गुना बड़ा है नॉर्मल बैक्टीरिया से।
एक इम्पॉर्टेंट फैक्ट है, अब तक का ज्ञात सबसे बड़ा एकल कोशिकीय जीव, सबसे बड़ा एकल कोशिकीय जीव जिसमें सिंगल सेल होता है, वह क्या है? एक जलीय शैवाल है जिसका नाम है कैलरपा टैक्सीफोलिया। इसको भी आप याद रख सकते हैं, कैलरपा टैक्सीफोलिया। यह अब तक का ज्ञात सबसे बड़ा एकल कोशिकीय जीव है। एकल कोशिकीय जीव क्या होते हैं? वे जीव जिनमें सिंगल कोशिका, एक ही कोशिका से वो बने होते हैं। जैसे शैवाल, शैवाल एकल कोशिकीय जीव होते हैं। सबसे बड़ा शैवाल पाया गया है कैलरपा टैक्सीफोलिया। इसका साइज क्या है? 15 से 30 सेंटीमीटर का इसका साइज है। और ये जो कैरेबियन द्वीप में थियोमार्गरिटा मैग्निफिका खोजा गया है, इसका साइज 1 सेंटीमीटर है। दूसरा टॉपिक है हर्मिट। हर्मिट के बारे में देखते हैं क्या है। यह एक नया स्पाईवेयर है। स्पाईवेयर क्या होता है? यह एक सॉफ्टवेयर होता है जो किसी कंप्यूटिंग डिवाइस में बिना व्यक्ति की परमिशन के उसका डेटा यूज करने के लिए, या कि इसको ऐसे कहें डेटा चुराने के लिए स्थापित किया जाता है। जैसे पेगासस, आप सुने होंगे कि राहुल गांधी के मोबाइल में गवर्नमेंट ने पेगासस का सब पेगासस स्पाईवेयर डाल दिया है। ऐसे ही एक नया स्पाईवेयर है क्या, हर्मिट। इसको याद रखना। क्वेश्चन इससे कैसे बना सकता है कि upsc पूछ सकता है कि हर्मिट है, हर्मिट है क्या है? हर्मिट एक स्पाईवेयर है, एक स्पाईवेयर है, कोई भारतीय सेना का जैविक हथियार है या कोई स्पेस सैटेलाइट है, ऐसे ऑप्शन बना सकता है। तो आपको याद रखना है हर्मिट क्या है, स्पाईवेयर है और पेगासस भी एक स्पाईवेयर है। अगला टॉपिक देखते हैं, पौधों में नाइट्रेट के अवशोषण को विनियमित करने वाला एक जीन खोजा गया है। उस जीन का नाम क्या है? MADS27। ये जीन का नाम है जो पौधों में नाइट्रेट के अवशोषण को विनियमित करता है। नाइट्रोजन एक बृहद पोषक तत्व, बृहद पोषक तत्व इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं? Micro nutrients. दो तरीके के न्यूट्रिएंट्स होते हैं, एक होता है माइक्रो न्यूट्रिएंट्स और एक होता है मैक्रो न्यूट्रिएंट्स। माइक्रो न्यूट्रिएंट्स क्या है? वह पोषक तत्व जिनकी ज़्यादा मात्रा में आवश्यकता होती है उनको मैक्रो न्यूट्रिएंट्स कहते हैं। जैसे प्रोटीन, वसा, कार्बोहाइड्रेट।
ये क्या है? ये माइक्रो न्यूट्रिएंट्स यानी कि बृहद पोषक तत्व हैं। इनकी ज़्यादा मात्रा में आवश्यकता होती है। जैसे शरीर, पूरा शरीर प्रोटीन बंडल का ही बना होता है, वसा पूरे शरीर में होती है, कार्बोहाइड्रेट एनर्जी के लिए चाहिए होता है, तो इनकी आवश्यकता ज़्यादा होती है। ये क्या है? माइक्रो न्यूट्रिएंट्स। और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स क्या होते हैं? वह पोषक तत्व जिनकी कम मात्रा में आवश्यकता हो। इसमें कौन आते हैं जनरली? मिनरल्स। मिनरल्स जैसे कोबाल्ट, मैग्नीशियम, आयरन, कॉपर, बहुत सारे इसमें होते हैं मिनरल्स जो कि बहुत कम मात्रा में आवश्यक होते हैं, लेकिन ये बहुत ज़रूरी होते हैं। बिना इनकी कमी से, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की कमी से बहुत सीरियस कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं। पौधे मुख्यतः मृदा से नाइट्रोजन ग्रहण करते हैं। अब इसमें भी एक MCQ बन सकता है कि पौधे ऑक्सीजन नाइट्रोजन ग्रहण करते हैं वायुमंडल से, नहीं, वायुमंडल से ग्रहण नहीं करते, ये मृदा से नाइट्रोजन ग्रहण करते हैं। कौन? पौधे। पौधे मुख्यतः मृदा से नाइट्रोजन ग्रहण करते हैं। और कैसे ग्रहण करते हैं नाइट्रोजन, कैसे ग्रहण करते हैं? यह अमोनिया और नाइट्रेट के रूप में जड़ों द्वारा अवशोषित किया जाता है। मुख्य रूप से नाइट्रोजन का अवशोषण जड़ों द्वारा किया जाता है और वो अमोनिया और नाइट्रेट के रूप में अवशोषित होती है। नाइट्रेट का अवशोषण करने के लिए एक जीन जिम्मेदार है जिसे MADS27 नाम दिया गया है। MADS27 यह एक जीन है जो नाइट्रेट का अवशोषण करता है पौधों में। और इसे एक्टिवेट कौन करता है? एक RNA। Gene को एक्टिवेट कौन करता है? RNA activate करता है। एक माइक्रो RNA है MIR444, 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 यह इस जीन को एक्टिवेट कर देता है, MADS27 को एक्टिवेट करता है और ये पौधों में नाइट्रोजन को अवशोषण करता है। MADS के कार्य कौन कौन से हैं? तीन मुख्य कार्य हैं: नाइट्रेट का अवशोषण करना, जड़ों का विकास करना और तनाव सहिष्णु बनाना, यानी कि स्ट्रेस टॉलरेंस। आप ये जानते होंगे कि पौधों में भी स्ट्रेस होता है। जैसे मान लीजिए अगर पानी की कमी हो गई, वो तनाव में आ जाते हैं, इसको झेल जाए पौधा, इस मतलब उसको टॉलरेंट हो जाए, इन चीज़ों के लिए कुछ हद तक टॉलरेंट हो जाए। इसको कौन ये काम करवाता है? MADS27 नाम का एक जीन। और जड़ों के विकास के लिए एक हार्मोन जिम्मेदार होता है, उस हार्मोन को क्या कहते हैं? Auxin hormone. जड़ों के विकास के लिए कौन सा हार्मोन जिम्मेदार होता है? ऑक्सिन हार्मोन, जो कि सभी पौधों की, जितने भी पौधे होंगे उनकी जड़ों को विकसित करने के लिए ऑक्सिन हार्मोन ही जिम्मेदार होता है।
अब देखते हैं नाइट्रेट उर्वरकों का अगर अधिक उपयोग कर लेते हैं तो इससे क्या समस्या उत्पन्न हो सकती है। नाइट्रेट उर्वरकों का अधिक उपयोग करने से क्या प्रॉब्लम आ सकती है? पहला तो यही होगा कि मृदा में नाइट्रेट की सांद्रता बढ़ जाएगी। नाइट्रेट की सांद्रता बढ़ने से मृदा व जल प्रदूषण होगा। मृदा व जल प्रदूषण कैसे होगा? नाइट्रेट आप जानते हैं यह क्या है? पोषक तत्व। नाइट्रेट पोषक तत्व है। जब मृदा व जल में, ये मान लीजिए एक तालाब है, इसमें अगर नाइट्रेट की ज़्यादा मात्रा हो गई तो इधर ये शैवाल या कि घास वगैरह ज़्यादा पैदा होंगे और इसमें सड़ने लग जाएंगे इसमें तालाब में, तो यहाँ से मीथेन वगैरह ज़्यादा उत्पादित होगी, मीथेन का उत्सर्जन ज़्यादा होगा और मीथेन एक हरित गृह गैस है। तो इससे क्या होगा, नाइट्रेट की सांद्रता बढ़ने से, यानी कि इससे MCQ क्या बनता है, नाइट्रेट का अधिक उपयोग करने से हरित गृह गैसों का उत्सर्जन बढ़ जाता है। यह आप इसको याद रखेंगे, नाइट्रेट के अधिक उपयोग से हरित गृह गैसों का उत्सर्जन ज़्यादा बढ़ जाता है, इसीलिए नाइट्रेट उर्वरकों को गवर्नमेंट रेगुलेट करती है। अगला टॉपिक है, DRDO ने एक वेपन टेस्ट किया है, उसका नाम क्या है? VLSRSAM, vertically launch short range surface to air missile system. Vertically launch short range surface to air missile system, ये DRDO द्वारा एक वेपन बनाया गया है जिसे युद्धपोत पर तैनात किया जाएगा या किसी भी अन्य पोत पर भी तैनाती इसकी की जाएगी। और इसका रेंज कितना है? लगभग 40 से 50 किलोमीटर ये लंबी दूरी में ऐसे काम करेगा और ऊंचाई में वर्टिकल इसका लगभग 15 किलोमीटर रेंज है। इसे याद रखना है कि ये नौसेना को दिया गया है। और इसमें ऑप्शन क्या हो सकता है कि DRDO ने एक टेस्ट वेपन सिस्टम तैयार किया है, VLSRSAM test weapon तैयार किया गया है। यह किस सेना से संबंधित है? जल सेना, थल सेना या वायु सेना? आप ये इसमें बनाएंगे नौसेना, यानी कि जल सेना से रिलेटेड है। कौन सा? VLSRM, vertically launch short range surface to air missile. अगला टॉपिक है cloud computing. Cloud computing क्या है? आप लोगों ने इस टर्म को पहले भी कई बार सुना होगा, cloud computing. Cloud computing, cloud computing internet पर मौजूद संसाधनों को अपने कंप्यूटरों व अन्य डिवाइसेस में इस्तेमाल कर लेना ही cloud computing है। अब इंटरनेट पे कौन कौन से संसाधन मौजूद होते हैं, मौजूद हो सकते हैं? सर्विसेज मौजूद हो सकती हैं, सॉफ्टवेयर मौजूद होते हैं और हार्डवेयर मौजूद होते हैं। इंटरनेट पे मौजूद संसाधन यानी हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर और सर्विसेज, सेवाओं को अपने कंप्यूटर व अन्य डिवाइसेस में इस्तेमाल कर लेना ही cloud computing है। इसको आगे एग्जांपल से समझते हैं, लेकिन पहले एक इम्पॉर्टेंट लाइन है कि cloud computing का बादलों से कोई लेना देना नहीं है, कोई संबंध नहीं है बादलों से। ये एमसीक्यू में दे सकता है कि cloud computing बादलों के नाम पे रखा गया है, नहीं, क्लाउड सिर्फ इसलिए नाम लिखा गया है, जैसे ये अर्थ है, अर्थ के चारों तरफ बादल होते हैं, चारों तरफ बादल होते हैं, तो यह एक ऐसा नेटवर्क सिस्टम है cloud computing कि जो पूरे विश्व में हर जगह उपलब्ध हो। इसके लिए ऐसा नहीं है कि अब आप यहाँ भारत में बैठे हैं, आप भारत में बैठे हैं तो आपके पास आपको कोई भी ऐसा मान लीजिए मैक का सिस्टम यूज करना है, मैकबुक यानी कि एप्पल का आपको सिस्टम यूज करना है, लेकिन भारत में किसी के पास नहीं, तब cloud computing के जरिए अमेरिका से एक्सेस इसका कर सकते हैं। आइए इसका एक एग्जाम्पल समझते हैं cloud computing का। एग्जाम्पल के तौर पे हम ईमेल देखते हैं। ईमेल का सॉफ्टवेयर आपके कंप्यूटर में नहीं है, लेकिन इंटरनेट के द्वारा आप ब्राउज़र की सहायता से ईमेल का उपयोग कर लेते हैं। यही cloud computing का एग्जाम्पल है। जबकि आप देखिए आपकी मोबाइल या कंप्यूटर में इसका हार्डवेयर नहीं है, ना ही सॉफ्टवेयर। अब ये किसके पास है? दूसरे के पास, जो ईमेल का मालिक है उसके पास है। फिर भी आप अपना डेटा सेंड या रिसीव कर सकते हैं और कभी भी यूज कर सकते हैं। यही cloud computing का एक उदाहरण है। cloud computing की तीन प्रमुख श्रेणियां होती हैं। एक है infrastructure as a service, software as a service और प्लेटफॉर्म एज अ सर्विस। जैसा कि आपको इनके नाम से ही जानकारी मिलती है, इंफ्रास्ट्रक्चर एज अ सर्विस यानी कि सर्विस के रूप में एक इंफ्रास्ट्रक्चर उपलब्ध करवाना। इंफ्रास्ट्रक्चर क्या है? जैसे एग्जाम्पल से आप इसको ज़्यादा अच्छे से समझ सकते हैं। जैसे आपके पास एक विंडोज़ का कंप्यूटर है, आप इंटरनेट ब्राउज़र में सिंपली सर्च करेंगे कि cloud computing, Apple cloud computing आप सर्च करेंगे तो आपको एप्पल का मैक कंप्यूटर यूज करने के लिए वो अनुमति दे देगा। उसके लिए कुछ मिनिमल चार्जेस लेगा, मान लीजिए कि आपको $25 ले रहा है, तो आप उस कुछ चार्जेस दे के एप्पल का कंप्यूटर यूज कर सकते हैं और उसमें आप उसका हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर सभी यूज कर सकते हैं। आप उसमें डेटा भी अपना सेव कर सकते हैं। जबकि आपके पास है कौन सा कंप्यूटर? विंडोज़ का। कुछ ऐसी ज़रूरत पड़ गई जो विंडोज़ के कंप्यूटर में काम नहीं हो पा रहा है तो आपको मैकबुक चाहिए।
उसके लिए आप क्या किसका यूज करेंगे? Cloud computing का। अब इसमें कौन सा श्रेणी है? ये इंफ्रास्ट्रक्चर एज अ सर्विस। दूसरी श्रेणी है सॉफ्टवेयर एज अ सर्विस। इसके नाम से ही उपलब्ध है कि आप इसका सिर्फ सॉफ्टवेयर यूज कर सकते हैं सर्विस के रूप में। जैसे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का आप यूज करते हैं, माइक्रोसॉफ्ट में तो आप कोई चेंजेस नहीं कर सकते, लेकिन आप इसका यूज करके अपना काम कर सकते हैं। ऑटोकैड में आप डिजाइन करते हैं, जैसे ऑटोकैड आपने कुछ समय आपके कंप्यूटर में ऑटोकैड आपने ख़रीदा नहीं है, इसका फुल सॉफ्टवेयर ख़रीदे नहीं है, लेकिन आप इसको जैसे आपको मान लीजिए कोई डिज़ाइन है, आपको पता है कि मुझे इस 3 दिन लगेगा, 3 दिन के लिए आपने ऑटोकैड को आप क्लाउड से ख़रीद लिए, क्लाउड में कुछ चार्जेस दे के, जैसे मान लीजिए $10 में आपने इसको ख़रीद लिया ऑटोकैड को $10 में। अब आप इसमें अपना काम करेंगे, अपना डेटा सेव कर लेंगे, अपना जो डिज़ाइन है उसको सेव कर लेंगे और ये अपने आप ये आपकी वैलिडिटी ख़त्म हो जाएगी। जबकि आप इसको फुल सॉफ्टवेयर नहीं खरीदे, जैसे अगर किसी माइक्रोसॉफ्ट का या कि ऑटोकैड का आपको फुल सॉफ्टवेयर ख़रीदना होगा तो ये लाखों में पड़ेगा, इसको बिना ख़रीदे आप यूज कर लीजिए। फोटोशॉप भी ऐसे ही आप यूज कर सकते हैं, अपना फ़ोटो वगैरह का डिज़ाइन बना के आप उसको फ़ोटो सेव कर लीजिए, आपकी वैलिडिटी ख़त्म होगी, ये एक्सपायर हो जाएगा, आप इसका फुल सॉफ्टवेयर खरीद नहीं रहे हैं। प्लेटफॉर्म एज अ सर्विस, एक प्लेटफॉर्म उपलब्ध करवाना जिसका इस्तेमाल करते हुए आप सॉफ्टवेयर बना सकते हैं, उसको मैनेज कर सकते हैं और दूसरों का उपयोग के लिए दे सकते हैं। ये जो ऊपर के जो दो हैं इसमें आप इनको उपयोग, जैसे मैक का कंप्यूटर तो आप मैक का पूरा सर्वर यूज तो कर सकते हैं, लेकिन आप उसको मैनेज नहीं कर सकते, उसको सिर्फ आप उपयोग कर सकते हैं। जैसे एक रीड ओनली आप उसको कर सकते हैं, नहीं सॉरी, आप इसमें एक्सेस कर सकते हैं लेकिन इसमें कोई चेंजेस नहीं कर सकते इसके मैक के सॉफ्टवेयर या हार्डवेयर में। और सॉफ्टवेयर एज ए सर्विस, इसमें भी आप माइक्रोसॉफ्ट के वर्ड के सॉफ्टवेयर से कोई छेड़छाड़ नहीं कर सकते, आप इसका उपयोग कर सकते हैं। लेकिन जब आप प्लेटफॉर्म आपको उपलब्ध करवा दिया जाए, कोई भी एक प्लेटफॉर्म आपको उपलब्ध करवा दिया जाए, जैसे आपको ऐसा कोई प्लेटफॉर्म उपलब्ध करवा दिया जाए जिसमें जावा लैंग्वेज से आप एप्लीकेशन बनाते हैं, तो आप उसमें चेंजेस कर सकते हैं। उसके लिए आपको प्लेटफॉर्म एज अ सर्विस का उपयोग कर, क्लाउड का उपयोग करना होगा। यह आपको सॉफ्टवेयर बनाने के लिए अनुमति देगा, उसको आप मैनेज भी कर सकते हैं सॉफ्टवेयर को, किसको बेचना है या किसी और को देना है, एप्लीकेशन बनाना है। आज का वीडियो कंप्लीट हो गया। उम्मीद करता हूँ आपको ये cloud computing वगैरह समझ में आई होगी। ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thank you, keep learning.